Hello friends, welcome to my YouTube channel study with interest blog. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अब पार्ट थर्ड के एग्ज़ाम में अब ज़्यादा टाइम बचा नहीं है। मे बी अप्रैल के फ़र्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाए। तो अभी से आप लोग अब रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए, अब ज़्यादा टाइम बचा नहीं है। बहुत सारे लोग चोरी के भरोसे रहते हैं तो हम बता देते हैं आपको, अब ये जो चार सेमेस्टर सॉरी चार साल का जो कोर्स कर दिया है, उसके कारण अब चोरी करने के लिए नहीं मिलता है। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने हम मतलब हम मतलब बहुत सारे लोगों से मुझे पता चला है कि अब सेंटर पे अब उतना ढील नहीं होता है तो आप लोग अब पढ़ना चालू कर दीजिए। तो हम लोग देखते हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको एग्ज़ाम में आ सकता है। तो जो भी बच्चे हिंदी में लिखते हैं वो समझ लीजिए और जो इंग्लिश में लिखते हैं वो बता दीजिए, हम इंग्लिश वीडियो भी आपको बता देंगे। तो अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो या हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा दें ताकि हम जितने भी वीडियोस डालें, इंपॉर्टेंट वीडियोस सारे वो आप तक पहुंच जाएं। तो हाँ भाई, पढ़ना चालू कर दीजिए। तो हमारा आज का पार्ट थर्ड का ये फर्स्ट वीडियो है मेरा, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन से हम स्टार्ट करें जो कि आपको एग्ज़ाम में आ सकता है। ऐसे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी एक आध दो क्वेश्चन मैच हो जाता है, बट वो रेयर कैसे, फिर भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लेने देख लेना चाहिए, ये हम बता देंगे आपको। तो आज का हमारा वीडियो स्टार्ट होता है ये फर्स्ट क्वेश्चन से, जो कि आपके BA पार्ट थर्ड का क्वेश्चन है, पेपर फिफ्थ का। तो write a short notes on ryotwari and Mahalwari system. ये ryotwari और महालवारी भी दे सकता है और the main feature of British land revenue policy in India. तो ये देखिए क्वेश्चन में कंफ्यूजन नहीं होना है कि कुछ भी दे दे, या तो अगर आपको पूछेगा features of British land revenue policy in India तो इसमें होगा ryotwari और महालवारी। और ऐसे तो आप देखिए ये महालवारी को ज़मींदारी भी कहा जाता है, तो ऐसा ना हो कन्फ्यूजन हो जाए कि ryotwari और महालवारी आएगा तभी हम ryotwari और महालवारी लिखेंगे और लैंड रेवेन्यू का आएगा तो हम उसमें दूसरा आंसर लिखेंगे। नहीं, ये दोनों सिमिलर क्वेश्चन है आपका। तो आप देख लेते हैं इसमें ryotwari में क्या बता रहा है, उसका व्यवस्था का परिणाम कैसा है, और महालवारी में क्या बता रहा है और उसका व्यवस्था का परिणाम कैसा है। तो आइए देखते हैं। और हाँ, हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सॉरी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
ryotwari व्यवस्था मुख्य रूप से मद्रास और बम्बई में लागू की गई थी। इस व्यवस्था के अनुसार तो देखिए इसमें ऑब्जेक्टिव के टाइप, ऑब्जेक्टिव के तौर पे भी आपको पूछ सकता है। अगर पूछेगा ryotwari व्यवस्था सबसे पहले कहाँ लागू हुई थी, तो मद्रास और बम्बई में। तो वही यहाँ बता रहा है ryotwari व्यवस्था मुख्य रूप से बम्बई और मद्रास में लागू हुई थी। इस व्यवस्था के अनुसार प्रत्येक जमीन धारक को भूस्वामी स्वीकार कर उसके साथ लगान देने की शर्त की गई थी। यानी ये जब व्यवस्था हुआ था तो जितने भी ज़मींदार थे वो तो ज़मीन लेंगे ही, ज़मीन तो खरीदेंगे ही, बट ज़मीन का उनको टैक्स भी पे करना रहेगा। ऐसा करने के कारण, ऐसा करने का कारण यह था कि उन जगहों में ज़मींदारी का अभाव था। अतः कैप्टन रीड और थॉमस मुनरो ने वास्तविक किसानों से ही बंदोबस्त करने का सुझाव दिया। यानी मतलब देखिए, ऐसे तो अंग्रेज़ लोग तो चालाक होते ही थे, चालाक ही थे, तभी तो भारत को इतना लूट लिया। तो ये जो थे मतलब इनको लगा कि वहाँ का किसान कमज़ोर है तो हम उनको अपने क्लच में फंसाते हैं। तो वही यहाँ पे बता रहा है, उन लोगों ने भूमि उपज से होने वाली आय का लगभग आधा भाग ल-, लगान के रूप से स्वीकार किया। मतलब जितना का कमाएगा नहीं उतना, उससे ज़्यादा तो आपको देना ही पड़ जाएगा उस टाइप का। मतलब हम सौ कमा रहे हैं, सौ रुपये कमा रहे हैं तो हमको पचास रुपये उसमें से देना है, उस वो आधा वैसा। उनका एक तर्क यह भी था कि स्थायी व्यवस्था से कंपनियों को पूरा लाभ प्राप्त नहीं होता था। तो जब वो स्टार्टिंग में आए थे तो कोई कोई छोटा छोटा कंपनी खोले थे, तो अब पहले तो लोग उतना समय मतलब उतना नहीं गौर करते थे कि क्या होगा नहीं होगा। तो अब जो कंपनी रहा, कंपनी खुला तो अब उससे उनका पैसा पूरा नहीं होता होगा, तो इसलिए उन्होंने मतलब किसान को फंसाना स्टार्ट किया। क्योंकि लगा लागन से, क्योंकि लगान का कुछ भाग ज़मींदार स्वयं ही रख लेता था। तो मतलब ज़मीन देखिए इसमें तीन आ गया, एक ब्रिटिश आ गया, एक जिसका ज़मीन है वो आ गया, और एक किसान आ गया। तो पहले क्या होता था कि ये जो किसान है वो उस मिट्टी पे आपको, अ, मतलब जो भी फसल वगैरह उगाया तो खुद रखा और ज़मींदार को बांटा। पर जब ब्रिटिश आया तो अब, अब ये क्या होगा, किसान देगा इसको मतलब ज़मींदार को, और ज़मींदार देगा किसको, ब्रिटिश को। तो अब किसान के पास क्या रहेगा भाई, कुछ नहीं।
तो ऐसे में क्या होता था कि कुछ कुछ कभी कभी क्या होता था, ज़मींदार उस मतलब किसान ब्रिटिश को पैसा देने की जगह ज़मींदार खुद रख लेता था। तो इसके अतिरिक्त स्थायी व्यवस्था में ली जाने वाली लगान की राशि भी तय कर दी जाती थी। यानी क्या हुआ भाई फिर बाद में कि अगर आप सौ रुपये कमा रहे हैं तो आपको अस्सी रुपया देना है तो देना है, चाहे आप सौ रुपया कमाएँ या पचास रुपये कमाएँ, आपको चालीस रुपये ही क्यों नहीं कमाए हुआ, तो आप इसमें से कितना देंगे भाई, तो आपको अस्सी रुपये देना है, चाहे अपना क्यों ना जोड़ के दे। उस टाइप का मतलब फिक्स राशि कर, फिक्स्ड प्राइस कर दिया गया। तो अधिक उत्पादन होने पर भी सरकार को उससे कोई लाभ नहीं होता था। तो लाभ कैसे होगा, जब ये किसान ज़मींदार को पैसा देता तो ज़मींदार ब्रिटिश को दे, सरकार को देगा ही नहीं, तो फिर पैसा तो बीच में ही रह गया, तो उसको लाभ कहाँ से होगा भाई, तो लाभ नहीं होता था। तो उसके बाद क्या हुआ, इसी कारण ryotwari व्यवस्था में लगान की राशि स्थायी तौर पर निश्चित नहीं की गई। तो फिर और 20 से 30 वर्षों के पश्चात इसमें परिवर्तन किए जा सकते थे। मतलब पैसा फिक्स नहीं था उसमें कि हम मतलब हमको इतना ही देना है, बट एक समय एक होता है ना कि एक मतलब अमाउंट फिक्स था कि आपको इतना देना है, बट ये टाइम पीरियड फिक्स नहीं था कि हाँ भाई मतलब ज़िंदगी भर आपको अस्सी रुपया देना है, नहीं, 20 से 30 वर्षों के बाद इसमें परिवर्तन लाया। फिर सरकार को स्वतंत्र यह स्वतंत्रता थी कि वह लगान की राशि से वृद्धि करे। तो वृद्धि कैसे होगा, किसानों को यह छूट दी गई, छूट दी थी कि या तो सरकार को लगान देकर जमीन अपना, अपना खुद मतलब स्व, स्व, स्वामित्व बनाए रखे या लगान ना देने पर लगान ना देने की स्थिति में वह स्वेच्छा से जमीन पर से अपना अस्तित्व मिटा हटा ले। अब, अब ऐसा देखिए तो क्या हो गया, अब ज़मीन का कोई टैक्स नहीं देगा तो ज़मीन गिरवी रखा, उस पे मतलब अब फसल उगाया, अब फसल उगाया उसको अच्छा पैसा नहीं मिला, और अच्छा पैसा नहीं मिलेगा तो वो अमाउंट पे कैसे करेगा। तो यही यहाँ पे सरकार क्या किया था कि मतलब उसको बोला कि अगर आप हमको पैसा देते हो इतना तो अपना ज़मीन ले लो, नहीं तो जो ज़मीन हमको गिरवी रखा है वो हम ही को मतलब मेरा हो गया। अब लगान चुकाने के लिए वो अपनी ज़मीन दूसरे किसान अपनी ज़मीन दूसरे किसानों को खेती के लिए दे सकता था, उसे गिरवी रख सकता था, बेच भी सकता था। मतलब अगर मतलब मेरा ज़मीन है यहाँ पे तो इस ज़मीन को हम गिरवी रख देंगे, वही ब्रिटिश को दे देंगे। अगर पे पैसा नहीं दे पाए तो ब्रिटिश का हो गया। मान लीजिए हम इस ज़मीन पे किसी किसी और किसान से खेती करवाते हैं, ये मेरा ज़मीन है, हम इसको कुछ भी कर सकते हैं, ब्रिटिश को बेच भी सकते हैं, किसी को भी बेच सकते हैं, ज़मींदार को बेच सकते हैं, अब गिरवी रख सकते हैं, उस टाइप का था। तो यह व्यवस्था अठारह सौ बारह में लागू की गई थी। तो इस, ये जो अठारह सौ व्यवस्था, अठारह सौ बारह जो है, ये याद रखिएगा, आपको ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है कि ये व्यवस्था कब लागू की गई थी, तो अठारह सौ बारह में। तो इसमें आपको दो पॉइंट, कुछ कुछ ऐसे पॉइंट देखने के लिए मिलते हैं कि आपको जो कि ऑब्जेक्टिव पे में भी आ सकती है। जो अदर इंटरप्शन हो रहा है वो उसके लिए सॉरी, बट अभी शाम का टाइम है तो थोड़ा गाड़ी वाड़ी आवाज़ करता है। तो इसमें आप लोग देख लिए कि इसमें आपको ऑब्जेक्टिव के तौर पे क्या आ सकता है। तो रैयत सॉरी ryotwari व्यवस्था जो है वो सबसे पहले कहाँ थी, लागू की गई थी, तो मद्रास और बम्बई। एक पॉइंट आपका ये हुआ ऑब्जेक्टिव के हिसाब का हम बता रहे हैं। और दूसरा ये हुआ कि वो कब लागू की गए थे, तो अठारह सौ बारह ईस्वी में। तो आइए इसका व्यवस्था का परिणाम देख लेते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। व्यवस्था के परिणाम, बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसियों में जहां यह व्यवस्था लागू की गई, इस प्रथा के बुरे परिणाम सामने आए। मतलब मद्रास और बम्बई जैसा इलाका में जो ये ryotwari व्यवस्था स्टार्ट की गई थी, वही मतलब ज़मीन का पैसा दो या तो फिर गिरवी रखो, नहीं तो मेरा हो गया उस टाइप वाला। तो इससे कोई भी किसी भी चीज़ का अगर गुड इम्पैक्ट है तो बैड इम्पैक्ट भी होगा, तो उसी टाइप का। तो मद्रास में इस, इससे किसानों को अत्यधिक कष्ट हुआ। लगान की राशि इतनी अधिक रखी गई थी कि उसे चुकाना, चुकाने के लिए कृषकों को साहूकारों से कर्ज लेना पड़ता था और उनकी ज़मीन बिक जाती थी या गिरवी रखते थे। हाँ, तो इसमें हुआ क्या कि अब लगान की अब इतना अमाउंट है जो मान लीजिए कई मतलब साहूकार एक दो लाख मांगेगा तो किसान के पास ब्रिटिश एक दो लाख रुपया मांगेगा तो किसान के पास उतना पैसा कहाँ से आएगा। तो वही है कि अब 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 उसको अपना कर्जा चुकाने के लिए अपने से ऊपर के स्तर जो अमीर लोग उस टाइम होते थे उनसे उनसे वो पैसा लेते थे, फिर अपनी ज़मीन रखते थे। अगर आप पैसा किसी से लोगे तो आपको कुछ ना कुछ तो लोन लेना है तो कुछ गिरवी रखना पड़ेगा। तो वही लोन लेने के लिए वो अपना ज़मीन गिरवी रखते थे। तो अगर उनका पैसा इतना हो जाता था कि वो पे नहीं कर पाते थे तो वही धीरे धीरे ज़मीन उनके हाथ से ख़त्म हो जाता था। अब जब तक अब जब तक आप किसी चीज़ का पैसा दोगे ही नहीं तो वो आपको कहाँ से मिल जाएगा? तो वही चीज़ है। किसान यह भी जानते थे कि कब लगान की राशि बढ़ा दी जाएगी। अब वो जानते हैं कि मतलब इतना टाइम के बाद अब इसमें ज़्यादा पैसा मांगेगा तो इसके कारण वो और नहीं दे पाते थे। अतः उनके सामने यह भय, आशंका और अनिश्चित अनिश्चितता की वातावरण रहती थी। यानी उनको हमेशा डर लगता था कि हम अपने ज़मीन से अपना हाथ धोना पड़ेगा। और इस, इनका प्रभाव कृषि के उत्पादन पे भी पड़ा। अब किसान खेती नहीं करेगा तो कौन करेगा भाई? साहूकार तो खेती करेगा नहीं और अंग्रेज़ को तो खेती आता नहीं होगा। तो उस टाइम फिर खेती पे थोड़ा ज़्यादा असर हुआ। सबसे अधिक दुख की बात तो यह थी कि लगान वसूल करने वाले अधिकारी लगान वसूल करने के लिए क्रूर और अमानवीय उपाय काम में लाते थे। इन that case इसमें होता ये था कि अगर मान लीजिए आप पैसा पे नहीं कर रहे हैं तो आप पैसा, अब भाई हमको तो पैसा चाहिए, इसमें ये हो गया। अब हमको अब हमको उसे पैसा लेना है तो हम उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं, उसको मार सकते हैं, उसको पीट सकते हैं, उसको भूखे रख सकते हैं, उसे मतलब गंदा व्यवहार जो कहते हैं वो हम कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को pleasesubscribe करें। Thank you so much for watching this video.